हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं मराठा साम्राज्य के उदय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी, जो कि पिछले वर्षों की SSC एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आने वाली SSC exam, SSC GD constable exam, MP police constable exam एवं अन्य सभी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहें ताकि आपका जो मराठा साम्राज्य से संबंधित क्वेश्चन है इनका पूरा डाउट क्लियर हो सके। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, 1700 ईस्वी में राजाराम की मृत्यु के बाद मराठों ने मुगलों के विरुद्ध युद्ध किसके नेतृत्व में जारी रखा? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, ताराबाई। ताराबाई राजाराम की पत्नी थी और इसी के नेतृत्व में मराठों ने मुगलों के विरुद्ध युद्ध जारी रखा था। ताराबाई ने अपने पुत्र Shivaji द्वितीय को राज्याभिषेक करवाया और वास्तव में मराठा साम्राज्य की संरक्षिका बन गई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है, देखिए यह SSC CGL एग्जाम 2014 में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर है 1674 में। Shivaji का राज्याभिषेक 1674 में हुआ था। Shivaji मराठा साम्राज्य के संस्थापक थे। Shivaji का जन्म 6 अप्रैल 1627 को शिवनेर दुर्ग में हुआ था। तो यह भी आपको याद रखना है, तारीख भी याद रखें और सन भी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उस यूरोपीय शक्ति को पहचानिए जिसने Shivaji को तोपे और गोले प्रदान किए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर 2, पुर्तगाली। यूरोपीय शक्ति पुर्तगाली ने Shivaji को तोप और गोले प्रदान किए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस संधि के द्वारा Shivaji ने किला मुगलों को सौंप दिया था? तो इसका जो राइट आंसर वह है पुरंदर संधि के द्वारा। पुरंदर संधि के द्वारा मुगलों ने सारे मुगलों को Shivaji ने किले सौंप दिए थे और पुरंदर की संधि 1665 ईस्वी में महाराजा जयसिंह और Shivaji के बीच हुई थी। तो यह भी आपको याद रखना है, इसका सन अक्सर पूछा जाता है एग्जाम्स में, इसे भी आप याद रखें। पुरंदर की संधि 1665 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी Shivaji की राजधानी थी? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर 2, रायगढ़। रायगढ़ Shivaji की राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चौथ क्या था? चार ऑप्शन दिए गए आपसे और पूछा गया है मराठा साम्राज्य के समय चौथ क्या था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, पड़ोसी राज्यों पर Shivaji द्वारा लगाया गया भूमि कर। चौथ भू राजस्व का एक बटा चार होता था या एक चौथाई होता था और यह पड़ोसी राज्यों पर Shivaji द्वारा लगाया गया भूमि कर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर 4, मुख्यमंत्री को। Shivaji के प्रशासन में पेशवा मुख्यमंत्री को कहा जाता था। Shivaji के मंत्रिमंडल में अष्टप्रधान शामिल थे, तो उनका जो मंत्रिमंडल है उसे अष्टप्रधान कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गुरिल्ला युद्ध की अवधारणा को किसने लागू किया था?
तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है Shivaji ने। गुरिल्ला युद्ध की अवधारणा को Shivaji ने लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सबसे सशक्त पेशवा कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है बाजीराव प्रथम। बाजीराव प्रथम सबसे सशक्त पेशवा था। बाजीराव प्रथम दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा था। बाजीराव प्रथम मस्तानी नामक महिला से संबंध के कारण चर्चित रहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji ने कितनी बार सूरत को लूटा? तो पूछा गया है Shivaji ने सूरत को कितनी बार लूटा, तो यह काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। और देखिए SSC सीपीओ 2015 में भी पूछा गया था, तो आप इसे अच्छे से याद रखें। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, दो। Shivaji ने दो बार सूरत को लूटा और इनके सन भी कभी कभी आपसे पूछे जाते हैं। तो Shivaji ने दो बार, एक बार पहली बार सोलह में और दूसरी बार 1670 में सूरत को लूटा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji को किस वर्ष छत्रपति का ताज मिला? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, सोलह सौ चौहत्तर में। Shivaji का राज्याभिषेक सोलह सौ चौहत्तर में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बाजीराव प्रथम किस वंश का शासक था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है पेशवा वंश का। बाजीराव प्रथम पेशवा वंश का शासक था। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह सबसे सशक्त पेशवा था जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Chatrapati Shivaji Maharaj किस वंश का शासक था? तो इसका जो राइट आंसर वह है मराठा वंश के संस्थापक थे Chatrapati Shivaji Maharaj और इनका जन्म हुआ था 6 अप्रैल 1627 को शिवनेर दुर्ग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाजीराव द्वितीय किस वंश का शासक था? तो इसका राइट आंसर है पेशवा वंश का। तो यह SSC CGL 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, छत्रपति Shivaji टर्मिनल का डिजाइन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है छत्रपति Shivaji टर्मिनल मुंबई में स्थित है और इसका निर्माण जो है फ्रेडरिक विलियम स्टीवेंस के द्वारा किया गया था। डिजाइन जो तैयार किया गया था वह इनके द्वारा तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, छत्रपति संभाजी किस वंश का शासक था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है मराठा वंश का। छत्रपति संभाजी मराठा वंश के शासक थे और छत्रपति संभाजी Shivaji के उत्तराधिकारी थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji का अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है कर्नाटक अभियान। Shivaji की मृत्यु 3 अप्रैल 1680 को हुई थी, तो यह भी आपको याद रखना है, 3 अप्रैल 1680 को इनकी मृत्यु हुई थी। और इनका जन्म यदि आपसे पूछा जाता है तो वह है 6 अप्रैल 1627 को। तो दोनों ही आपको याद रखना है, याद रखते बने तो आपको, लेकिन जन्म का तो कंफर्म याद रखना है, यह पूछा जाता है। तो कर्नाटक अभियान के दौरान Shivaji की मृत्यु हुई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है औरंगजेब। Shivaji का जो शासनकाल था वह औरंगजेब के शासनकाल के दौरान था। तो Shivaji को पहाड़ी चूहा और साहसी डाकू की संज्ञा औरंगजेब के द्वारा दी गई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji द्वारा दुर्गों पर किए गए अधिकार का सही क्रम क्या है? तो आपको बताना है Shivaji ने जितने भी दुर्गों पर अधिकार किया था तो उन्हें एक सही क्रम में बताना है, उन्होंने सबसे पहले किस पर किया, दूसरे पर किस पर किया या लास्ट पर किस पर किया। तो इसका जो राइट आंसर वह है सिंहगढ़, कोंडाना, तोरण, पुरंदर और रायगढ़। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है, यहाँ पर दिया गया है, देखिए ऑप्शन में मैं आपको दिखा देता हूँ, ऑप्शन नंबर तीन। तो ऑप्शन नंबर तीन के अनुसार बीजापुर के सरदार अफजल खां की हत्या हुई सोलह सौ उनसाठ में। ऑप्शन नंबर एक का पहला आंसर है एक। दक्कन के मुगल सूबेदार शाइस्ता खां पर पूना में हमला हुआ सोलह सौ तिरसठ में। सूरत की प्रथम लूट हुई सोलह सौ चौंसठ में और सूरत की दूसरी लूट हुई सोलह सौ सत्तर में। तो क्वेश्चन में जो जोड़ी आपको दी गई है यह बिल्कुल सही सही है। तो बीजापुर के सरदार अफजल खां की हत्या Shivaji द्वारा की गई सोलह सौ उनसाठ में। दक्कन के मुगल सूबेदार शाइस्ता खां पर पुनः से पुणे में हमला हुआ सोलह सौ तिरसठ में। सूरत की प्रथम लूट सोलह सौ चौहत्तर में और सूरत की द्वितीय लूट हुई सोलह सौ सत्तर में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मराठा मंडल या मराठा राज्य संघ की स्थापना किस पेशवा के समय में हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, बालाजी विश्वनाथ। मराठा मंडल या मराठा राज्य संघ की स्थापना पेशवा बालाजी विश्वनाथ के समय हुई थी और बालाजी विश्वनाथ जो है यह प्रथम पेशवा थे, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुगलों एवं मराठों के बीच हुई सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी की संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य का मैग्ना कार्टा कहा है। यह संधि बालाजी विश्वनाथ एवं सैयद बंधुओं ने किसके नाम पर की? तो इसका जो राइट आंसर है वह है मराठा छत्रपति शाहू एवं मुगल बादशाह रफ़ी उद रजात के नाम पर की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर है ताराबाई। ताराबाई राजा राम की पत्नी थी और इन्होंने Shivaji द्वितीय का राज्याभिषेक करवाकर मराठा साम्राज्य की संरक्षिका बन गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा था, वह कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है काशीराज पंडित। काशीराज पंडित ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा था। पानीपत का जो तीसरा युद्ध है वह सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। इस युद्ध में मराठों की बुरी तरह से हार हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यही समय है जब हम विदेशियों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सूख रहे पुराने वृक्ष के तने पर आघात करेंगे तो उसकी शाखाएं अपने आप ही गिर जाएगी। यह कथन किसने कहा था? तो इसका राइट आंसर है बाजीराव प्रथम ने। बाजीराव प्रथम ने साहू से कहा था कि यही समय है जब हम विदेशियों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सूख रहे पुराने वृक्ष के तने पर आघात करेंगे तो उसकी शाखाएं अपने आप ही गिर जाएगी। इसके जवाब में साहू ने बाजीराव प्रथम से कहा था, बिल्कुल आप एक बहादुर पिता के बहादुर पुत्र हैं तो आप यह कर सकते हैं। तो बाजीराव जो प्रथम है, इन्होंने दिल्ली पर आक्रमण करने वाला या प्रथम पेशवा था, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसे लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है बाजीराव प्रथम को लड़ाकू पेशवा या हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था। दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा बाजीराव प्रथम ही था, तो यह भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किसने पुर्तगालियों से सालसेट एवं बेसिन के द्वीपों को छूना? तो इसका जो राइट आंसर वह है बाजीराव प्रथम ने पुर्तगालियों से सालसेट एवं बेसिन के द्वीपों को छीना था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस पेशवा ने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया और मोहम्मद शाह को मालवा की सूबेदारी पेशवा के नाम करने के लिए विवश किया? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और इसका जो राइट आंसर है वह है बाजीराव प्रथम ने। बाजीराव प्रथम ने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया और मोहम्मद शाह को मालवा की सूबेदारी पेशवा के नाम करने के लिए विवश किया। तो राइट आंसर है पासी सॉरी बाजीराव प्रथम। बाजीराव प्रथम दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा था और मोहम्मद शाह को रंगीला बादशाह के नाम से भी जाना जाता था, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा, किसके समय में मराठा शक्ति अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ? तो इसका राइट आंसर है बालाजी बाजीराव के समय मराठा शक्ति अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची तथा मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ। बालाजी बाजीराव बाजीराव प्रथम का उत्तराधिकारी था। बालाजी बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेशवा बाजीराव एवं छत्रपति राम राजा के बीच हुए संगोला संधि 1750 ईस्वी के संबंध में क्या राय है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसका जो राइट आंसर है, तो देखिए पहले हम ऑप्शन पढ़ लेते हैं। संगोला संधि से संबंधित केंद्रीय सरकार का पूरा दफ्तर सतारा से पूना का कर दिया गया एवं पेशवा राज्य का सर्वे सर्वा बन गया। यह संधि पूना सम्मेलन में सभी प्रमुख मराठा सरदारों की उपस्थिति में किया गया। छत्रपति राम राजा द्वारा संगोला नामक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के कारण यह संधि जो है संगोला संधि कहलाई। तो संगोला जो संधि हुई थी यह 1750 में हुई थी और इसका आंसर है उपरोक्त सभी सही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस मराठा सरदार ने पूर्व में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में 1741 से 1751 के बीच मराठा शक्ति का प्रसार किया और बंगाल में नवाब अली वर्दी खां को संधि करने पर विवश किया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, रघुजी भोसले। सत्रह सौ इकतालीस से सत्रह सौ इक्यावन के बीच Maratha शक्ति का इन्होंने नेतृत्व और प्रसार किया और बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां को संधि करने पर विवश किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस Maratha सरदार ने सत्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ उनसाठ में पंजाब विजय किया? तो इसका राइट आंसर है रघुनाथ राय। Maratha सरदार रघुनाथ राय ने सत्रह सौ अट्ठावन उनसाठ में पंजाब विजय किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपने सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवाने आम की छत से चांदी निकलवा ली? तो इसका राइट आंसर है सदाशिव राव भाव। दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवाने आम की छत से चांदी निकलवा ली थी सदाशिव राव भाव ने। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो मोती जल में घुल गए, सोने की सत्ताईस मोहरें खो गई, चांदी और तांबे की जो हानि हुई उसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता, यह किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है पानीपत के तृतीय युद्ध में Maratha सेना के विनाश से। और पानीपत का जो तृतीय युद्ध हुआ था यह सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है शिवनेर दुर्ग में। Shivaji का जन्म शिवनेर दुर्ग में 6 अप्रैल 1627 को हुआ था। Shivaji के पिता का नाम शाहजी भोसले एवं माता का नाम जीजाबाई था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए? तो इसका राइट आंसर है सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। Shivaji औरंगजेब के आगरा दरबार में सोलह सौ छियासठ ईस्वी में उपस्थित हुए थे। Shivaji को औरंगजेब ने मई सोलह सौ छियासठ में जयपुर भवन में कैद कर लिया था, जहां से Shivaji भाग आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वह अंतिम छत्रपति कौन था जिसने संपूर्ण अधिकारों का भोग किया और जिसके बाद Maratha छत्रपति नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे सारी शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, साहू प्रथम। साहू प्रथम अंतिम छत्रपति था जिसने संपूर्ण अधिकारों का भोग किया और उसके बाद Maratha छत्रपति नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे सारी शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Maratha राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है बालाजी विश्वनाथ को Maratha राज्य का दूसरा संस्थापक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में से किसने Shivaji को तोपें प्रदान की? तो राइट आंसर है अंग्रेजों ने Shivaji को तोपें प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित कर दिया? तो इसका राइट आंसर है पुरंदर की संधि। Shivaji ने पुरंदर की संधि के द्वारा जो भी उनके द्वारा मुगल के किले जीते गए थे वह मुगलों को वापस हस्तांतरित कर दिए। और जो पुरंदर की संधि है कब हुई थी? तो सोलह सौ पैंसठ में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर है रायगढ़ में। Shivaji का राज्याभिषेक रायगढ़ में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसके शासनकाल में Maratha प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो इसका राइट आंसर है औरंगजेब के शासनकाल में Maratha प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी। संभाजी Shivaji के उत्तराधिकारी थे और संभाजी का जो उत्तराधिकारी वह राजा राम था, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो राइट आंसर है रायगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ किनके बीच हुई थी? तो इसका राइट आंसर है पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली। पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद अब्दाली के बीच हुई थी, तो इसमें मराठाओं की बुरी तरह हार हुई थी, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji सर्वाधिक प्रभावित थे? तो इसका राइट आंसर है जीजाबाई, और जीजाबाई Shivaji की माता का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अष्ट प्रधानमंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थी? तो इसका राइट आंसर है Shivaji के। Shivaji की जो मंत्रिपरिषद थी उसे अष्ट प्रधान के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? तो राइट आंसर है दादाजी कोंडदेव Shivaji के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित सूची एक को और दो को सुमेलित कीजिए। तो इसका राइट आंसर है शाहजी भोसले, तो यह Shivaji के पिता थे। और दूसरा ऑप्शन है जीजाबाई, तो यह शाहजी की Shivaji की माता थी। तीसरा ऑप्शन है समर्थ रामदास, तो यह Shivaji के आध्यात्मिक गुरु थे। और दादाजी कोंडदेव, तो Shivaji के संरक्षक थे। तो यह चारों ही सुमेलित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, और यदि आप लोगों को SSC GD constable exam 2019, MP police constable exam 2016-2017 और एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए मॉडल पेपर या RRB group D exam paper 2018, NTPC exam एवं SSC सीएचएसएल एग्जाम के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के वीडियोस देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji को कर्म दर्शन का उपदेश देने वाले एवं Shivaji के पुत्र संभाजी को मराठों को संगठित करने और महाराष्ट्र धर्म को प्रचारित करने का उपदेश देने वाले Maratha संत कौन थे? तो इसका राइट आंसर है समर्थ रामदास। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दास बोध के रचनाकार कौन है? तो राइट आंसर है समर्थ रामदास। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यह जितने भी क्वेश्चन है सारे के सारे SSC एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना है, यह आने वाले किसी भी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला Maratha शासक कौन था? तो राइट आंसर है पेशवा बाजीराव द्वितीय सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम Maratha सरदार था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस इतिहासकार ने कहा है कि पानीपत का तृतीय युद्ध एक निर्णायक युद्ध था, Maratha सेना की मुकुटमणि वहीं गिर गई थी और इस युद्ध के पश्चात मराठों के अखिल भारतीय साम्राज्य के स्वप्न नष्ट हो गए? तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिया गया है और इसका राइट आंसर है जदुनाथ सरकार के द्वारा यह कथन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया? तो राइट आंसर है बाजीराव प्रथम ने। Shivaji के बाद गुरिल्ला युद्ध का संचालन बाजीराव प्रथम के द्वारा किया गया था। बाजीराव प्रथम सबसे सशक्त पेशवा था जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस Maratha पेशवा को मैकियावेली कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है नाना फडणवीस को मराठाओं का मैकियावेली भी कहा जाता है। नाना फडणवीस का मूल नाम बालाजी जनार्दन भानु था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में असंगठित Maratha सेना का नेतृत्व किया? तो इसका राइट आंसर है सदाशिव राव भाव ने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित Maratha सेना का नेतृत्व किया था और जो आपका पानीपत का तृतीय युद्ध है यह सत्रह सौ इकसठ में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणाम में पेशवा बालाजी बाजीराव को गहरा आघात लगा जिससे उसकी मृत्यु हो गई। बालाजी बाजीराव के बाद बने पेशवाओं को काल क्रमानुसार सजाइए। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन। पहले थे माधवराव, उनके बाद आए नारायण राव, फिर आए माधवराव नारायण और चौथे थे बाजीराव द्वितीय। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संभाजी के बाद Maratha शासन को निम्नलिखित में से किसने सरल और कारगर बनाया? तो इसका राइट आंसर है बालाजी विश्वनाथ ने संभाजी के बाद Maratha शासन को सरल और कारगर बनाया और बालाजी विश्वनाथ को मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह क्या था? तो इसका राइट आंसर है वह सुमंत कहलाता था। Shivaji के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह सुमंत कहलाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो इसका राइट आंसर है औरंगजेब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक करवाया था? तो राइट आंसर है जून सोलह सौ चौहत्तर में Shivaji ने छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने Shivaji का राज्याभिषेक करवाया? तो इसका राइट आंसर है श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट ने। काशी के प्रसिद्ध विद्वान श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट ने Shivaji का राज्याभिषेक करा था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अपने राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में Shivaji को क्या नहीं किया? तो इसका जो राइट आंसर है सभी प्रकार के कर हटा दिए, यह Shivaji के द्वारा नहीं किया गया था। इसके अतिरिक्त क्षत्रिय परिवारों का आभूषण, हिंदू धर्म का उपाधि उन्होंने धारण की थी, अपनी एक मुहर बनवाई थी और एक नया संबंध भी चलवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो यहाँ पर आपको सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, तो यह ऑलरेडी सुमेलित है, आपको सिर्फ पढ़ना है। तो देवगांव की संधि हुई थी 1803 में, सुरजी अर्जुन गांव की संधि हुई थी 1803 में, राजपुर घाट की संधि हुई 1805 में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, तृतीय आंग्ल Maratha युद्ध के दौरान हुई सबसे अंतिम संधि कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर है कानपुर की संधि। तृतीय आंग्ल Maratha युद्ध के दौरान हुई सबसे अंतिम संधि कानपुर की संधि थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Maratha सचिवालय कहाँ लाता था? तो इसका जो राइट आंसर है इनमें से कोई नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तृतीय आंग्ल Maratha युद्ध जो कि अंग्रेजों एवं मराठों के बीच अंतिम युद्ध था, इस क्या परिणाम हुआ इससे पूछा गया आपसे। तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर तीन, पेशवा का पद समाप्त कर दिया गया एवं बाजीराव द्वितीय को पेंशन देकर बिठूर में रहने के लिए भेज दिया गया। तो तृतीय आंग्ल Maratha युद्ध जो अंग्रेजों और मराठों के बीच हुआ, इसके बाद पेशवा पद को समाप्त कर दिया गया एवं बाजीराव द्वितीय को पेंशन देकर बिठूर में रहने के लिए भेज दिया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस Maratha सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया? तो इसका जो राइट आंसर वह है महादजी सिंधिया। महादजी सिंधिया ऐसे Maratha सरदार हुए जिन्होंने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो इसका राइट आंसर है बड़ौदा गायकवाड़, इसका सही आंसर है। इंदौर होलकर वंश से संबंधित था, यह सही आंसर है। नागपुर की स्थापना की है भोसलों ने और ग्वालियर की स्थापना की थी सिंधिया वंश ने। चलिए, तो जो भी जगह है उनके संस्थापक कौन थे ये आपसे पूछा गया है, किस वंश के लोग? तो बड़ौदा की गायकवाड़ वंश ने, इंदौर की होलकर वंश ने, नागपुर की भोसले वंश ने और ग्वालियर की सिंधिया वंश ने। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने कहा है कि Maratha का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? तो इसका राइट आंसर है ग्रांट डफ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1775 से बयासी में प्रथम आंग्ल Maratha युद्ध का निम्नलिखित में से कौन सा एक परिणाम था? तो इसका जो राइट आंसर वह है किसी भी पक्ष की जीत नहीं हुई थी प्रथम आंग्ल Maratha युद्ध के दौरान। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर आक्रमण और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तात्कालिक कारण क्या था? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है, वह मराठों द्वारा लाहौर से अपने वायसराय तैमूर शाह के निष्कासन का बदला लेना चाहता था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, औरंगजेब की मृत्यु के समय Maratha नेतृत्व किसके हाथों में था? तो इसका राइट आंसर है ताराबाई के हाथों में। ताराबाई राजा राम की पत्नी थी और इसने Shivaji द्वितीय का राज्याभिषेक कराकर मराठा साम्राज्य की संरक्षिका बन गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकार के लिए किनके बीच लड़ाई हुई? तो राइट आंसर है राजा राम और संभाजी के मध्य। Shivaji की मृत्यु के बाद उत्तराधिकार के लिए राजा राम और संभाजी के मध्य उत्तराधिकार के लिए लड़ाई हुई थी। राजा राम और संभाजी दोनों ही आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पेशवाई को कब समाप्त किया गया? तो इसका राइट आंसर है 1818 में पेशवा पद को समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji के समय में अष्टप्रधान कहा जाता था, तो आठ मंत्रियों की एक परिषद थी जिसे अष्टप्रधान कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर सूची एक और दो को सुमेलित करना है, तो यहाँ पर यह ऑलरेडी सुमेलित है तो आपको सिर्फ पढ़ते जाना है। मजुमदार या अमात्य किसे कहा जाता था? तो वित्त एवं राजस्व मंत्री को। मराठा साम्राज्य के समय मजुमदार या अमात्य वित्त एवं राजस्व मंत्री को कहा जाता था।
बाकियानबीस या प्रधान गृहमंत्री को कहा जाता था। सुमंत या दबीर विदेश मंत्री को कहा जाता था। सुरुनबिस सुरनिस या सचिव शाही पत्र विभाग के प्रधान को कहा जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सर ए नौबत का अर्थ क्या था? तो इसका राइट आंसर है सेनापति को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji की भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में क्या सत्य है? तो इसका जो राइट आंसर वह सभी। तो पहले हम पढ़ लेते हैं। तो भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में Shivaji की जो व्यवस्था थी उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन है Shivaji ने जमींदारी व जागीरदारी का विरोध करते हुए रैयतबाड़ी व्यवस्था को अपनाया था, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन है Shivaji ने रस्सी द्वारा माप के स्थान पर काठी एवं मानक छड़ी का प्रयोग का प्रचलन किया, यह भी सही है। तीसरा है भू राजस्व की दर आरंभ में कुल उपज का तैंतीस परसेंट थी जो बाद में बढ़ाकर चालीस परसेंट कर दी गई। तो उपरोक्त जो हैं सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चौथ मुगल क्षेत्रों की भूमि एवं पड़ोसी राज्यों की आय का चौथा हिस्सा होता था, इस कर को किस वंश के शासकों ने वसूला? तो इसका राइट आंसर है Maratha वंश के। चौथ नामक जो कर है यह एक प्रकार का भूमि कर था जो भू राजस्व का एक बटा चार था, यह Shivaji के द्वारा लागू किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सरदेशमुखी की वसूली Shivaji किस आधार पर करते थे कि वे महाराष्ट्र पुश्तैनी सरदेश मुख है और सरदेशमुखी राजस्व का कितना प्रतिशत होता था? तो इसका राइट आंसर है दस परसेंट। सरदेशमुखी जो कर है वह Shivaji के द्वारा लगाया गया था और इसके जो भू राजस्व था वह दस प्रतिशत था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Maratha काल में स्थायी घुड़सवार सेना एवं अस्थायी घुड़सवार सेना क्या कहलाती थी? तो इसका राइट आंसर है स्थायी घुड़सवार सेना पागा और अस्थायी घुड़सवार सेना बरगीर एवं सिलदार कहलाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Maratha कालीन घुड़सवार सेना में एक हवलदार के अधीन कितने घुड़सवार होते थे? तो इसका राइट आंसर है पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Maratha कालीन पैदल सेना में एक नायक के अधीन कितने नायक या पद सैनिक होते थे? तो इसका राइट आंसर है नौ। Maratha कालीन पैदल सेना में एक नायक के अधीन नौ पायक या पद सैनिक होते थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji ने मजबूत नौसेना का गठन किया था। Shivaji का सर्वप्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित था? तो इसका राइट आंसर है कोलाबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने प्रतिनिधि पद का सृजन किया जो पद क्रम में पेशवा से भी ऊपर था? तो इसका राइट आंसर है राजा राम ने। राजा राम ने प्रतिनिधि पद का सृजन किया जो पद क्रम में पेशवा से भी ऊपर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति एवं दूसरा पेशवा कौन बना? तो इसका राइट आंसर है संभाजी एवं कवि कलश। Shivaji के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति संभाजी बने और दूसरा पेशवा कवि कलश हुए थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो इसका राइट आंसर है संभाजी का शासनकाल सोलह सौ अस्सी से नवासी के दौरान था, राजा राम का शासनकाल सोलह सौ नवासी से सत्रह सौ के दौरान था और ताराबाई का जो शासनकाल है वह सत्रह सौ से सत्रह सौ आठ तक था।
तो संभाजी जो थे वह Shivaji के उत्तराधिकारी थे। Shivaji और राजा राम का जो थे यह संभाजी के उत्तराधिकारी थे और ताराबाई राजा राम की पत्नी थी, जिसने राजा राम के उत्तराधिकारी Shivaji द्वितीय का राज्याभिषेक कराकर यह ताराबाई जो हैं मराठा साम्राज्य की वास्तविक संरक्षिका बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, तो यहाँ पर साहू का भी दिया गया है। ताराबाई के बाद साहू रिटर्न आया था औरंगजेब के कालकोठरी से छूटकर और इसने 1708 से उनचास के दौरान मराठा साम्राज्य की बागडोर संभाली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता था? तो इसका राइट आंसर है साहू। मराठा शासक साहू के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पानीपत के तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार कौन थे? तो इसका राइट आंसर है विश्वास राव एवं सदाशिव राव भाऊ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? तो इसका राइट आंसर है बाजीराव द्वितीय। मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय थे और यह सहायक संधि को स्वीकार करने वाला प्रथम पेशवा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो यह ऑलरेडी सुमेलित है, आपको पढ़ते जाना है। सूरत की जो संधि है यह 1775 में हुई थी। पुरंदर की संधि जो है यह 1776 में हुई थी दूसरी बार। पहली बार अगर पूछा जाए तो वह राजा मानसिंह एवं Shivaji के मध्य 1665 में हुई थी। बड़गांव की संधि सत्रह में और सालबाई की संधि सत्रह में हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मराठों के उत्कर्ष के महत्वपूर्ण कारण क्या थे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, एक दो तीन चार पाँच। तो सरल लाइन में है तो इन्हें आपको पढ़ लेना है। मराठों के उत्कर्ष के जो महत्वपूर्ण कारण थे, महाराष्ट्र की भौगोलिक स्थिति, औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति, मराठा धर्म सुधारकों का प्रभाव, Shivaji द्वारा दक्षिण के शासकों से आर्थिक व सैन्य सहायता प्राप्त करना, Shivaji का जुझारू व्यक्तित्व। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मराठा ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य कर प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया? तो इसका राइट आंसर है देवगिरी के यादवों के अधीन। मराठों ने सर्वप्रथम देवगिरी के यादवों के अधीन कार्य करके प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मराठों में बर्गीगिरी, गुरिल्ला युद्ध प्रणाली, छापामार युद्ध प्रणाली गुण का सबसे पहले और सबसे अधिक उपयोग किसने किया? तो इसका राइट आंसर है मलिक अंबर ने। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है Shivaji. नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Shivaji के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर है प्रधानमंत्री को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम को पुनः स्थापित करने वाला मराठी सरदार कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है महादजी सिंधिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है माधव राव को अंतिम महान पेशवा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस पेशवा के अबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई बार भाई नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद करती थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है माधवराव नारायण, अर्थात सवाई माधवराव द्वितीय के छोटे या अबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई या बार भाई नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ? तो इसका राइट आंसर है माधवराव नारायण के शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय मराठा पेशवा कौन था? तो राइट आंसर है बाजीराव द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सरंजामी प्रथा किसके द्वारा संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है भू मराठा भू राजस्व व्यवस्था से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह कौन सेनानायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह में Shivaji को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? तो राइट आंसर है अफजल खां को। अफजल खां बीजापुर के सुल्तान ने इसे सोलह में Shivaji को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था और Shivaji ने इसकी हत्या कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shivaji मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? तो इसका राइट आंसर है आगरा में, और Shivaji को कैद औरंगजेब ने करवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर वह है जीवाजी राव सिंधिया ने। ग्वालियर राज्य की स्थापना जीवाजी राव सिंधिया ने की थी। तो दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहे। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना है तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन में दिया गया टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको यह पीडीएफ फाइल बिल्कुल फ्री में प्राप्त हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लें। जय हिंद दोस्तों।